हाँ तो दोस्तों, क्या हालचाल भाई? आज की इस वाली वीडियो में अपने सामने खड़ी है Tata Safari Accomplished plus hashtag dark edition पूरा आपको देखने को मिलता है। तो आज की इस वाली वीडियो में दोस्तों इसी गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं क्या क्या चीज़ें हैं, एक जो पूरी रेंज रोवर वाली फील ये गाड़ी देती है। थोड़ा इंटरेस्ट है तो भाई वीडियो एंड तक देखना, चैनल सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। चलते हैं अपन इस गाड़ी की तरफ। पूरी भाई गाड़ी आपको जो है ब्लैक देखने को मिलती है और और जो अब इसका जो पूरा नया लुक टाटा ने चेंज कर दिया है, पूरी एक दस साल आगे वाली गाड़ी की लुक देती है। आपको जो है ऊपर एरोट्विन वाइपर देखने को मिलते हैं, नीचे की तरफ आपको जो है डीआरएल देखने को मिलता है जो कि जॉइंट है, मतलब जॉइन है, दोनों तरफ से आपको जो है जॉइंट होती हुई देखने को मिलने वाली है। चाबी की बात करें दोस्तों, आपको जो है वही टिपिकल टाटा की चाबी आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है। लॉक अनलॉक बूट का ऑप्शन दिया गया है और हेडलाइट का ऑप्शन दिया गया है। लॉक करने पर कुछ ऐसा एनिमेशन आता है, अनलॉक करने पर भी ऐसा ही एनिमेशन आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेगा। लाइट्स की बात करें तो भाई आपको जो है ये गाड़ी लोकेट करने में काम आएगी, तो ये आपको जो है वो भी दिया गया है। बूट आपको जो है इस गाड़ी में इलेक्ट्रॉनिक दिया गया है जो कि चाबी से भी खुल सकता है। अब चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के हेडलाइट की तरफ। तो सबसे पहले आपको जो है छोटे छोटे क्यूब दिए गए हैं, हालांकि परफॉर्मेंस इसका कहा जा रहा है कि ठीक है। नीचे आपको फॉग लाइट भी दिया गया है जो कि बढ़िया है भाई। नीचे की तरफ आपको एयर स्कूप भी दिया गया है। आगे की तरफ चले तो आपको जो है काफ़ी फ्लश टाइप की ग्रिल दी गई है। आपको जो है टाटा का टू डी लोगो देखने को मिलता है। फ्रंट से भाई काफ़ी एक माफिया स्टाइल लुक हो गया है। आपको जो है 360 डिग्री का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है और नीचे की तरफ आपको जो है दो पार्किंग सेंसर ही देखने को इस गाड़ी में मिलते हैं और नीचे आपको एडास का सेंसर भी दिया गया है। अंडर बॉडी भी काफ़ी अच्छी पैक की गई है। आपको जो है फ्रंट में ग्लॉसी स्किड प्लेट दी गई है। ये देखो भाई, एक तो पूरा काफ़ी तगड़ा लुक है इस गाड़ी का। साइड में चलते हैं तो साइड में एक बार आप पूरा लुक देखो भाई गाड़ी का, काफ़ी बड़ी है और काफ़ी बढ़िया है। पूरा ब्लैक इस टाइप का काफ़ी बढ़िया, जो ब्लैक लवर है ना उसके लिए टाटा ने काफ़ी अच्छा काम किया है। अलॉयज की तरफ चले तो आपको जो है two thirty five fifty five R nineteen के अलॉय व्हील्स देखने को इस गाड़ी में मिलते हैं। अलॉय व्हील्स की बात करें दोस्तों तो अलॉय व्हील्स आपको जो है ऑल ओवर ब्लैक दी गए हैं। फ्रंट में भी आपको डिस्क दी गई है, रियर में भी आपको डिस्क दी गई है। क्लाइडिंग की बात करें तो आपको जो है 360 डिग्री मैट क्लाइडिंग आपको इस गाड़ी में देखने को दी गई है। अंडर बॉडी की बात करें तो आपको जो है काफ़ी बढ़िया पैक की गई है और 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको दिया गया है। आगे की तरफ चले तो आपको हैशटैग डार्क की बेजिंग, नीचे आपको सफारी लिखा हुआ मिल जाएगा। ओ आर वी एम्स की बात करें तो आपको जो है इंडिकेटर दिया गए हैं और कैमरा भी दिया गया है जो कि बढ़िया है भाई। 360 डिग्री कैमरा आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। ऑल ओवर लुक की बात करें तो आपको जो है पुरानी सफारी के कुछ कुछ एलिमेंट आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के ए पिलर की तरफ। ए पिलर की बात करें तो आपको जो है पूरा ग्लॉसी ब्लैक में दिया गया है। बी पिलर भी आपको जो है काफ़ी पूरा ब्लैक में दिया गया है, मतलब टोटल ऑल ओवर गाड़ी ब्लैक दी गई है। आपको जो है डोर हैंडल्स, ग्रैब हैंडल्स सब ब्लैक में दिए गए हैं। ऊपर की तरफ बात करें तो आपको जो है आगे रेन सेंसिंग वाइपर का सेंसर दिया गया है। ऊपर आपको सनरूफ दिया गया है, पीछे आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है जो कि बढ़िया है भाई। सनरूफ जैसा मैंने आपको बता ही दिया, काफ़ी बड़ा पैनोरामिक सनरूफ और बढ़िया सनरूफ आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। अब चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के रियर की तरफ। आपको जो है स्टॉप लैम्प देखने को मिलता है, ऊपर आपको वॉशर की प्लेसमेंट दी गई है। नीचे आप आओ तो आपको ग्लास, वाइपर, वॉशर, डिफोगर सब दिया गया है। और नीचे आपको जो है वही आगे जो ज्वाइनिंग हेडलाइट थी, अब वो पीछे आपको ज्वाइनिंग टेल लाइट भी देखने को मिलती है। एक बार इसका एनिमेशन देखिए। आपको दोस्तों इसमें सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं, जो कि बढ़िया है भाई। जो अपनी एक्स you we seven hundred है वो हाल फिलहाल उसमें मिस कर रही है, जो स्टार्टिंग में आया था पर अब हट चुका है। टू डी लोगो दिया गया है, रियर का कैमरा आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है, लाइसेंस प्लेट की जगह और सफारी लिखा हुआ आपको डार्क क्रोम में दिया गया है। नीचे बात करें तो आपको वही दो सेंसर आगे दिए गए थे वैसे ही दिए गए हैं और आपको जो स्किड प्लेट पूरी ग्लोसी ब्लैक में देखने को मिल जाती है। अब चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। तो इंटीरियर की बात करें दोस्तों तो आपको जो है एक झलक में इंटीरियर काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लगेगा, एक बार आप नज़र डालिए। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी की डोर की तरफ से। तो डोर की बात करें तो आपको ऑल ब्लैक दिया गया है, ऊपर आपको जो है ओ आर वी एम के एडजस्टमेंट दिए गए हैं, विंडोज़ कंट्रोल दिए गए हैं, आपको जो है पूरा इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल है और ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटरिंग भी आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। ट्रायो पैटर्न दिया गया है यहाँ पूरा और ग्रैब हैंडल दिया गया है लेदर रैप के साथ और आपको जो है डोर हैंडल पूरा डार्क क्रोम में दिया गया है। विंडोज़ के कंट्रोल दिए गए हैं, जैसे मैंने आपको बताया ये पूरा ग्लोसी है। नीचे आपको अम्ब्रेला स्पेस रखने की जगह दी गई है, अम्ब्रेला डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको जो भी रखना है इधर आप रख सकते हैं। आपको जो है स्पीकर की जगह भी दी गई है। नीचे की बात करें आपको जो है पडल लाइट दी गई है, आगे है वैसी की वैसी पडल लाइट आपको जो है रियर में भी इस गाड़ी में देखने को मिलेगी। ये देखिए जी, तो आपको जो है रियर में भी देखने को मिलती है। अब चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ और मेन बात करते हैं क्या चीज़ें आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है। सबसे पहले अपन बात करते हैं दोस्तों इस गाड़ी के आपको जो है पूरा जे बी एल का साउंड सिस्टम दिया गया है। काफ़ी बढ़िया और प्रीमियम साउंड आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। पर फिर भी भाई बाद में आफ्टर आफ्टर मार्केट काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको इस गाड़ी में भी देखने को मिल ही जाएंगे। अब चलते अपन बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट से। तो आपको जो है एसी वेंट की स्पेस दी गई है और इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन यहाँ दिया गया है। पूरा आपको जो है मैटिश फिनिश में दिया गया है। यह आपको जो पूरा लेदर रैप दिया गया है। ये आपको जो है बोनट खोलने का बटन, गाड़ी ऑटोमेटिक है तो आपको जो सिर्फ रेस और ब्रेक का ऑप्शन दिया गया है। ये आपको जो है बीच में पूरा एक जैसे गाड़ी चालू करोगे तो टाटा का लोगो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। फ्रंट से बात करें तो काफ़ी बढ़िया आपको जो है पूरा लुक काफ़ी बढ़िया इस गाड़ी का देखने को मिलता है। इधर आपको जो है एम I D के कंट्रोल्स दिए गए हैं, इधर आपको जो है इंफोटेनमेंट डिस्प्ले के कंट्रोल दिए गए हैं। क्रूज कंट्रोल वगैरह के ऑप्शन आपको इधर दिए गए हैं, जैसा मैंने आपको बताया। इधर आपको जो है उधर के कंट्रोल टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों आपको जो है ये पूरा स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। जो आपको जो है ड्राइवर डिस्प्ले है वो पूरी डिजिटल देखने को मिलती है। पेडल शिफ्टर्स आपको दिए गए हैं, इधर आपको हेडलाइट के कंट्रोल, इधर आपको वाइपर के कंट्रोल, ऑटोमेटिक वाइपर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। एम I D के जो अपना इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है उसकी बात करें तो आपको जो है पूरा डिजिटल दिया गया है।
ये है भाई ऑल ओवर इंटीरियर। और आपको जो है ये गाड़ी ऑटोमेटिक दी गई है, पूरा जे एल आर जो जगुआर लैंड रोवर का आता है उस टाइप का आपको जो है गियर लीवर दिया गया है। ऑटोमेटिक आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक देखने को मिलता है, ऑटो होल्ड का ऑप्शन दिया गया है, बोतल होल्डर दिए गए हैं। ये आपको जो है सॉफ्ट टच पूरा दिया गया है। आर्मरेस्ट अंदर की बात करें आपको जो है काफ़ी बढ़िया चार्जिंग पॉइंट्स आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं और ये आपको जो है कूल्ड भी देखने को मिलता है। तो आप कुछ पानी वगैरह की बोतल भी आप छोटी जो आती है वो आप इसमें स्टोर बिल्कुल कर सकते हैं। ऑटोमेटिक आपको जो है I R V M देखने को मिलता है, जो अपनी X U V seven hundred में नहीं आता है। एडास के सेंसर आपको पूरे ऊपर दिए गए हैं। ये आपको जो है पूरा L E D cabin lights आपको दिए गए हैं। सनरूफ की बात करें तो आपको जो है पैनोरामिक बड़ा वाला और बढ़िया सनरूफ आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है, काफ़ी बढ़िया है भाई। चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के ग्लोव बॉक्स की तरफ। तो आपको जो है हेलोजन दिया गया है, स्टोरेज तो काफ़ी बढ़िया दी गई है। आपको जो है एक्स you seven hundred और इसमें लगभग लगभग सेम टाइप की स्टोरेज दी गई है। पूरा आपको जो है एसी के कंट्रोल्स पूरे आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक दिए गए हैं, मतलब टच सेंसर वाले दिए गए हैं। सीट्स की बात करें तो आपको जो है आगे वाली वेंटिलेटेड देखने को मिलती है। आपको दोस्तों इसमें जो मेमोरी फंक्शंस भी आपको दिए गए हैं, थ्री टाइप के एडजस्टमेंट दिए गए हैं। रियर की बात करें तो आपको जो है ये वाला बेंच सीट ऑप्शन मिलता है, कैप्टन सीट वाला है, रियर सीट में भी आपको वेंटिलेशन देखने को मिलता है। पर्टिकुलरली ये आपको जो है थ्री टाइप की सीट एडजस्ट आप इस गाड़ी में कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल दिया गया है जो कि एक्स you seven hundred में भी आता है इसके कॉम्पिटिशन में। अब दोस्तों चलते हैं अपन इस गाड़ी के रियर सीट की तरफ। तो रियर की बात करें तो आपको जो है सनशेड्स दिए गए हैं। पूरा जो डोर है आपको अगेन पूरा ब्लैक देखने को मिलता है। आपको वही ट्रायो पैटर्न देखने को मिलता है जो आगे था, आपको वही सिल्वर जो डार्क क्रोम में था वो देखने को मिलता है। आगे आपको सनसेट देखने को नहीं मिलता, रियर में आपको जो है सनसेट कंपनी फिटेड देखने को मिलता है। पूरा सॉफ्ट टच दिया गया है, काफ़ी बढ़िया है। नीचे आपको जो है बोतल होल्डर, यहाँ पे आपको जो है फ़ोन रखने की स्पेस दी गई है और आपको जो है जे बी एल का साउंड सिस्टम इस गाड़ी में देखने को मिलता है। हेडरेस्ट की बात करें तो भाई काफ़ी बड़ा है, मतलब आप लंबे रूट में जाओ तो ये काफ़ी आप इस पर सर रख के आराम से रेस्ट भी कर सकते हैं। ऑल ओवर बढ़िया है भाई, पूरा लेदर में दी गई है सीट्स और कंफर्टेबल भी है। साइड में आपको जो है बी पिलर पे एसी वेंट्स दिए गए हैं जो कि बढ़िया है। बीच में आपको जो है चार्जिंग पॉइंट्स दिए गए हैं, यहाँ पे आपको जो है एसी वेंट देख मतलब एसी वेंट्स का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। ऊपर की बात करें आपको जो है एलईडी लाइट्स दी गई है, आपको जो है ग्रैब हैंडल दिया गया है। अब चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी की रियर सीट की तरफ। तो रियर सीट में जाने के लिए आपको जो है यहाँ से जाने का ऑप्शन दिया गया है। रियर सीट्स की बात करें तो काफ़ी छोटी सीट्स देखने को मिलती है। कोई एडल्ट मतलब काफ़ी शॉर्ट जर्नी के लिए ही बैठ सकता है, लंबे रूट पे आप इसमें बच्चे ही बिठाइए। रियर में आपको एसी वेंट्स देखने को मिलता है जो कि बढ़िया है। आपको जो है रियर में भी एलईडी लाइट देखने को मिलती है जो कि एक्स you seven hundred में रियर में नहीं आती भाई, इसमें आपको देखने को हंड्रेड परसेंट मिलती है। आपको जो है चार्जिंग के ऑप्शन दिए गए हैं, भले ही एडल्ट बैठे ना बैठे पर चार्जिंग के ऑप्शन बरोबर दिए गए हैं। रियर में बूट स्पेस की बात करें तो आपको जो है इलेक्ट्रॉनिकली ओपन बूट देखने को इस गाड़ी का मिलता है। और ये देखिए जैसा मैंने आपको बताई भाई, इलेक्ट्रॉनिक देखने को मिलता है और मतलब सेवन सीट अप होने के बाद यहाँ पे आपको जो है काफ़ी कम स्पेस देखने को मिलता है। अगर ये सीट फोल्ड हो जाए तो काफ़ी बढ़िया स्पेस आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेगा। और रियर सीट में वैसे भी आपको जो है बच्चे ही बैठेंगे, एडल्ट कोई इसमें बैठने वाला नहीं है। जैसे यहाँ से आपको जो है फोल्डिंग का ऑप्शन दिया गया है। रियर में आपको जो है पूरा हेलोजन, एक लाइट हेलोजन दी गई है और पूरा आपको जो है सब वूफर भी आपको रियर में दिया गया है। काफ़ी बढ़िया है भाई रियर से। ये आपको जो है नीचे टूल किट वगैरह, एड ब्लू भी इस गाड़ी का यहीं से डलता है। एड ब्लू से याद आया आपको जो है फिफ्टी लीटर की कैपेसिटी इस गाड़ी में देखने को मिलती है। स्पेयर टायर माउंट आपको नीचे से देखने को मिलता है, एग्जॉस्ट का पाइप आपको नीचे से देखने को मिलता है। तो भाई ये थी टाटा की सफारी। तो आज की इस वाली वीडियो में इतनी था, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.